Hello Dosto, तो कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel knowledge with SK में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं election results, जो कि उत्तर प्रदेश, Uttarakhand, Goa, Manipur, Punjab में जो आज इलेक्शन थे उसके क्या रिजल्ट्स आए, कौन सी पार्टी कहां पे जीती, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आती है उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश में टोटल 403 सीट्स हैं, जिसमें 202 सीट्स मेजोरिटी में होती है। अगर इससे ज्यादा कोई लाता है तो वो वहां जीतता है। तो बीजेपी को वहां पे 255 सीट्स मिले, एसपी को 111, एडीएल को 12 और आरएलडी को 8। तो यहाँ पे जो है उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार बनी। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं Uttarakhand. Uttarakhand में टोटल 70 सीट्स हैं, जिसमें मेजोरिटी के लिए 36 सीट्स चाहिए। तो बीजेपी को यहाँ पे 47 सीट्स मिले, इंडियन नेशनल कांग्रेस को 19, आम आदमी पार्टी को 0 और अदर को 4। तो यहाँ पे भी बीजेपी की ही सरकार बनती दिख रही है। देखिए अब नेक्स्ट है Goa. Goa में टोटल 40 सीट्स है, 21 चाहिए मेजोरिटी में। बीजेपी को यहाँ पे 20 मिला है, कांग्रेस 11, डबल ए पी 2 और अदर को 7। तो यहाँ पे भी लगभग बीजेपी की ही सरकार बनेगी। अब देखिए मणिपुर। मणिपुर में टोटल 60 सीट्स है, 31 जिसमें मेजोरिटी के लिए होती है। बीजेपी को 32 मिली है, बीजेपी मेजोरिटी से आगे है। इंडियन नेशनल कांग्रेस को 5, एनपीईपी को 7 और अदर को 16। तो यहाँ पे भी बीजेपी की ही सरकार बन रही है। तो चलिए अब देखते हैं Punjab. Punjab में 117 सीट्स हैं, जिसमें से मेजोरिटी के लिए है 59 सीट्स। यहाँ पे आम आदमी पार्टी को 92 सीट्स मिली है, कांग्रेस को 18, बीजेपी को 2 और अदर को 5। तो यहाँ पे आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।